साथ्यों नमस्कार, देश की राजदानी का जैने वाली दिल्ली इन दिनों बाट की हाला तुसे सूज रही है और फरवरी आते आते दिल्ली की पोलिशन फराली की वज़े से अपने पीक पर होगा क्योंकि हम पिसले एक दसक पर नजल डालें तो इस देश और दुनिया की इन प्राकरतिक आपदाओं ने बेपर्स कर रखा है चाहे तो आप उत्रागंड में आई तरास्ती कोई देख लीजिएगा वही जो सिमट की दसने की खबर हो से टर्की में आते लगाता अर्थकीक ये सब प्राकरतिक आपदा बिगड़ते क्लोबल वार्मिंग काई परिणाम है क्योंकि मानुवी कारकों ने बहुतिक वाद की बढ़ती चाका चोन ने जियो डाइवर्सिटी के सिस्टम को बिगाड कर रखा है तो इनी कारणों से आज दुनिया लगादार प्रकरतिक आपदाओं का सामना कर रही है कही बहार्ट कही सुका तो कही तुफान और वनों में लगती आग जंगलों को भस्म कर रहे है धुरूब पर हजारों सालों से जमी पराफ फिगल रही है मासागरों का बढ़ता जल इस्तर कहीं तर्ट वरती नगरों को उजाड रहा है आज कहीं बिन मोसम बरसाज हो रही है तो कहीं पारिस के मोसम में भी सुका पढ़ रहा है हाली में 27 वर्सों बाद जुई में बाट गाना कलाइमेट चेंज का ही परिनाम है तो लाको जिंदिया दाव पर है हो सकता है इसका प्रभा आपर पर परतिक सुल्प से नहीं पढ़ता हो लेकिन अमीरों की मोज मस्ती और जुदिक क्राइंट या आम जन्ता के भाश्य को गर्त में तके बढ़ रही है क्या ग्लोबल वार्मिंग से तलती हीट वेव आने वाले समय में जंगलों को नश्ट करतेगी तो तुमाम सौलों को जो आप जानेंगे आज किस खास वीडियो है तूफान की आहट का सामना करे गुजरात के कच्छ में इसमक्द भूकम पाया है एक सौपचास किलोमेटर की रफतार से गुजरात कर से टकराएगा तूफार बारी तबाई के आश्रन का अर्याना धिरे धिरे बार की चपेट में आ चुपा है राज़ाने दिल्नी में एक बार फिर से बार का खत्रा मंद्रानी लगा है अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा क्योंकि आपके लिए नॉर्मल बात है लेकिन हमारे लिए बहुत बड़ी ताकत का काम करेगी तो आते हैं वापस अपने टोपिक पर तो गलोबल वार्मिंग को आसान भासा में समझे तो जोदी करांतियों की सुरुआत हुई है तब से पर्तियों के बितर्शियों की मातरा तेजी से बढ़ रही है यानि कि बहुतिक बात की चकाचोंत के नाम पर सहरी करण ने आज हालात इस कदर पहुंचा दिया है कि 2018 में 40-10 कार्बन का उसरजन होना अपने आप में बहुत बड़ी बात है लेकिन आधारभुत उद्योगों को रोक पाना भी मुश्किल है जिसमें सिमेंट उद्योग हो या फिर आयरन इस्टील उद्योग जो हर एक ड़कती कि आधारभुत ज़रूत्यों से चुड़ा व अनुचार चाइना दुनिया के सियूटू का बड़ा उसरसक देश है जो दुनिया के कुल पोल्यूशन में 30% योगदान अकेले चाइना का है भारत की बात की जाए तो साथ परसंट कारबंद का उसरचित करता है जो गलोबल वार्मिंग के कारणों में से एक है दूसरा सब वनोब की कंडिशन को लेकर एक रिपोर्ट जारी की उसमें बताया कि फर्ट्य के बोगोलिंग सहतरगा चार पई मैंट जीरू से विलियन हैक्तर वन को की कवर करता है यानि कि कुल बोग्न इस ज़ेước बनчи के बाद चार सो मीलिंग हैक्टर वन एकटरवान को नस्ट कर दिय बीस के बीस बनों की कटाई की बात की जा तो प्रती वर्स 10 मिलियन वेक्टर बनों की कटाई की जा रही है। साम के नजरी से देखे तो 1.5 क्रोड से 1.8 क्रोड एक्टर जंगल नस्ट हो रहे हैं। इतनी बड़ी वज़े हीट वेल से लगती आग और तापर तोड़ वनों की होती कटाई वेसुत एक पेड़ की मैता को समझे तो मोटा मोटी तोर पर एक दिन में 200 kg ऑक्सेजन सोड़ता है जिसमें 7-8 लोगों को ऑक्सेजन की पूर्थी कर सकता है वही एक पेड़ साल में 120 kg कार्वन डाइकसाड को सोख लेता है तो इस तरह की अंदा दूद पेड़ों की कटाई ने साप जाईर किया है कि कटाई की विज़े से गड़ती ऑक्सेजन और बढ़ता CO2 वरत्मान और भुष्य को ताक पर रख दिया है और आने वाले समय में जियो डाइवर्सिटी वे मानावजाती के लिए जीना दूबर हो जाएगा तीसरा बढ़ा कारण हीट वेव से उजड़ते जंगल और होती मोते वैसे हीट वेव हमारे जितने जंगलों के लिए जितना नुक्सान है उतना ही हमारे बोड़ी के लिए नुक्सान दायक भी होता है क्योंकि ज्यादा हीट वेव से इमिडिटी ग्रो करती है विश्व स्वास संक्टन डब्लु हो और फैटीस यूरोपी यूनियन के देशों में यूई स्टेडी के मताबिक पिछले साल मई में सितमबर तक 61,000 लोगों की गर्मी यानी हीट वेव के वज़े से मोत हुई है पिछले साल में गर्मी यूरोप के इतियास में सबसी भ्यानक गर्मी थी वही हीट वेव से अमेजन के जंगलों में बढ़ती आग पूरी दुनिया को चिंता में डालने जैसा है क्योंकि आगडों की बासाब की बात करें तो 2019 अब तक 34,000 बार जंगलों में आग लग चुकी है ब्राजिल की National Institute of the Space Research के सेटलाइज डाटा के अनुसार 2018 में आग लगने की कटना में 84% की वर्दी हुए तो इस गौनोंतर ग्रोथ के हिसाब से देखा जाए तो 2014 तक अमेजन के वन खत्म हो जाएंगे तो अमेजन के वन करीब 20% आफिससे की सप्लाई करता है पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग को लेकर वर्दमान और भोश्य में क्या-क्या नुक्सान हो सकते हैं हमें किन-किन परिष्टियों का सामना करना पड़ सकता है इन्हें भी समय चीए तो बढ़ते तापमान के चलते एसिया के दक्सिनी पच्छिम एरियाज में मांसुन में अचानक बद्लाव देखने को मिलेंगे इंटर गॉर्मेंटना पैनल ओन क्लाइमेंट चेंज यानि आई पी सीसी स्युक्तराष्ट की एक संस्ता है जिससे जलवाई परिवर्तन का आंकलन करती है तो रिपोर्ट में सब्सक्राइब कर देखने को मिलेंगा जिसे हम कभी भेंकर लू से बियार रूतर परदेश में सो सो मोतों के रूप में देखते हैं क्योंकि साल 2023 में बियार और रूतर परदेश में लू से सपेट माने से सो लोगों की मोत हो जाती है वही बदलते मांसून के रूप में हमने 2017 में हुत्रा कंड की तरास्त दियो आसाम उडिसा वेस्ट मंगाल यहां तक इस बार यमुना नदिन दिली को भी नहीं चोड़ा यह बेंगोसम के बड़े इस तरह का बदला आप गलोबल वार्मी की वज़े से देखने को मिलते हैं वही साथी कनाडा के बेकूर में 2022 में 51 डिक्री सेंसे ताप मान जो कनाडा के हिस्टी में उच्टम था क्योंकि कनाडा में इस से पिएले 45 डिकरी सेंसे अधिक ताप मान कभी नहीं है जिसमें गरीव एक सो तीस लोकों की मोलत हुई यहां तक कि भेंकर गर्मी के कांट बिट्रेस में राष्टिया पात काल की घोशना कानी बड़ी, तो गलोबल वार्मी को लेकर हालाद कितने बदसर से बदतर होते जा रहे हैं, इसका अंदाजा आप लगा सकते हूँ, दूसरा पिखलता कलेशियर यह शिकूरती जमीने, पर् कि एक तरफ समुद्र का जल इस्तर बढ़ेगा, तो दूसरी तरफ दुनिया जल संकट भी गे रहेगा, आइसलेंड के सबसे प्राचिन गलेशियर में से एक ओक जोकूर गलेशियर जो पूरी तरह से सूप गया, दूसरी और आइसलेंड में 2 अगस 2019 को एक ही दिन में 12 बिल वर्तमान लगा सकते हो, इस्ततिया कितनी ब्यावय हो सकती है, क्योंकि जब एक साइकलोन आता है, तो तरफ वर्ती एरिया में होगा के लोगों को बचाने के लिए कितने बड़े-बड़े उप्सम करने पड़ते हैं, बलकि यहां तरह 17 फर्तिसाद एरिया जल मध्न होने की बात की जा रही है, वही हिमालिया गलेशियरों की वर्तमान इस्तती में हुए हाल के इत्यन में, 750 गलेशियरों पर चार दस्कों के दोरान परप के पिकलने का विश्नेशन किया गया, जिसमें पाया गया कि 1905 से 2000 के बीच, यानि 25 वर्सों में हर साल ओसतन चार बीलियन टन पिकल रही है, लेकिन वर्स 2000 से 2016 के पिकलने की रफ्तार दोगनी होगी, वर्स 1905 में इन गलेशियरों के जितनी वर्फ मोजूद थी, वर्स 2016 में गटकर बहतर परतिस्त रही है, जो एशिया के अधिकां सिसों में लाकों लोगों के लिए पाने की आप उर्ति करवाता है, द तो तापमान का बढ़ना गलेशियर के पिकलने का कारण बनता है, जो समुदर के जलिस्तर को बढ़ा देता है, तो दूप के या समान परवाव से बर्व के पिकलने के रफ्तार भी कापी तेजी आई है, लेकिन आज हमें गलोबल वार्मिंग से बसने के लिए व्यक्ति के दूप से कैसे प्रयास करने चाहिए, तो आज हम सभी को कारण न्यूटल बनना होगा, यानि आप अपने कारण फर्ट फ्रेंट को पूरी तरह से मिटाने के लिए उतने ही पेड़ लगए जो उनकी देखवाल कीजिएगा, जो आप दोर आप उस सर्चिस होने वाले पूरे अच्छे होते हैं, लेकिन अब ये सब चीजे आउटड़ेटेड हो गई है, कि अगर गलोबल वार्मिंग से लड़ना है, तो वेस्विक लेवल पर सभी गवर्मेंट वो एक विस्तरत पॉलिशी की जुर्द है, उसमें में आपके सामने कुछ पूरेंट रखना चाहता हू तक हम और सरकार गलोबल वार्मिंग अगैश्ट लड़ सकें, तो फैला पॉइंट वेस्विक सरकार जिवासम इदन पर जो सबसीटी मिल रही है, वो क्लोज करने चाहिए, क्योंकि एक तरफ तरफ तो आप फ्यून को कम करने के लिए प्रयास कर रहे हो, तो दूसरी तरफ सबसीटी दे रहे हो, एक डाटा के मुताबिक 2020 में जाँ जाँ जिवासम इदन को कुल 28.9 लाक करोड रुपे की सबसीटी दी की, तो वही 2021 में वोरानोप फरसीजर वर्ती के साथ बढ़ा कर 55.5 लाक करोड रुपे पहुंच गी, तो गलोबल लीडर्सिप के दूगलेपन क अधर साता है, जिससे जलवाईयों लक्षियों को आसिल करने की देशा में बड़ी अच्चन पैदा करता है, तो सबसे पहले तो सबसीटी खतम करने चाहिए, दूसरा फ्यूल गाडियों पिजे इलक्ट्रोनिक गाडियों को गरीदना होगा, उसमें जो भी इलक्ट्रोनिक कारबैंद पोस्थर्जन करते है, उन पर ज्यादा टेक्स होना झाए, वहीं कम पोसर्जन में क्शनों करने वाले कपने पर कम टेक्स होना झाए, यानि जितना और सर्जन उसीगे को टेक्स होना झाए, तो वीडियो इनफर्मेट्य लगा हो तो चैनल को ज़रूर करिएगा मिलते अगले वीडियो में तब तके लिए मेरा नमस्कार